हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने अपने Balcony में कौन-कौन से प्लांट लगाए हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग करते हैं हम डेफिनबैकिया से। आप देख रहे हो दोस्तों कितना ज़्यादा सुंदर प्लांट लग रहा है ये। फ्रेंड्स, अगर आप ना कोई प्लांट लगाने के बारे में सोच रहे हो, स्पेशली Indoor plant लगाने के लिए सोच रहे हो, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप ये प्लांट लगाइएगा। ये बहुत ज़्यादा अच्छा प्लांट है। इस प्लांट में ना ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं होती, बहुत ज़्यादा कम देखभाल में ये बहुत ज़्यादा अच्छा ग्रो करता है और जो इसकी लीव्स होती है ना बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है देखने में। इस प्लांट में सनरेज की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, इसलिए आप इसे इंडोर काफ़ी इजीली रख सकते हो। पर आपको इस प्लांट को लगाने से पहले एक बात का जरूर ध्यान देना होगा। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं या फिर पेट है तो आप इस प्लांट को ना ही लगाएं, क्योंकि यह प्लांट थोड़ा सा जहरीला होता है। अगर आप इसके लिप्स को भी टच कर रहे हो ना तो आपको हैंड वॉश करने की ज़रूरत होती है। ये इतना ज़्यादा जहरीला होता है, बट इसके बेनिफिट भी काफ़ी सारे हैं। ये एयर प्यूरीफायर प्लांट है और लुक वाइज भी ये काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट प्लांट है, इसलिए आप इसे डेकोरेशन के पर्पज़ में काफ़ी अच्छा यूज कर सकते हो। और इसकी बहुत ज़्यादा कम देखभाल होती है, इसलिए ये काफ़ी कम झंझट में काफ़ी अच्छा ग्रो कर जाता है। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे प्लांट की, वो है क्रोटन प्लांट। क्रोटन प्लांट दोस्तों मेरा फेवरेट प्लांट में से एक है। वो किस लिए ये आपको भी नज़र आ रहा होगा। क्रोटन प्लांट का जो लीव्स होते हैं ना दोस्तों, वो बहुत ज़्यादा कलरफुल होते हैं और बहुत ज़्यादा देखने में सुंदर लगते हैं। आप देख रहे हो इसमें ग्रीन और येलो कलर है। क्रोटन प्लांट की काफ़ी सारी वैरायटी आती है और सभी कलरफुल होते हैं, जैसे कई रेड या ग्रीन कलर में होते हैं और काफ़ी सारे कलर होते हैं। मतलब मैंने तो येलो और ग्रीन कलर लिया था जो कि मुझे बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। और दोस्तों ये भी Indoor plant है, जैसे डेफिनबैकिया का प्लांट था वो भी इंडोर था, वैसे ये भी इंडोर है, पर ये कम्प्लीटली Indoor plant नहीं है। और इस प्लांट को ना देखभाल की भी ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर आप इसको टाइम पर पानी नहीं दे रहे हो या फिर सन की रेस है वो टाइम पर नहीं मिलती इस प्लांट को, तो इसके जो लीव्स है वो मुरझा जाएंगे और फिर से ठीक होने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा देता है। तो अगर आपको ये प्लांट अच्छा लगता हो तभी इस प्लांट को लीजिएगा। इसी प्लांट का ना एक बेबी क्रोटन भी आता है, बेबी लेमन क्रोटन, वो भी आपको मैं दिखा देती हूँ। बेबी क्रोटन के जो लीव्स है वो थोड़े छोटे होते हैं, जैसे कि लेमन क्रोटन के लीव्स तो काफ़ी बड़े थे, वैसे ही इसके लीव्स बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, बट ये भी देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं। ये वाला प्लांट भी कम्प्लीटली Indoor plant नहीं है, इसे भी दो या तीन दिन में सन की रेस की ज़रूरत होती है और साथ में टाइम पर पानी की ज़रूरत होती है, वरना जो इसकी लीव्स है वो डल हो जाएगी और जल्दी से गिरने लगेगी। इसलिए अगर आपके पास ज़्यादा ओवर टाइम नहीं होता, कभी आप भूल भी जाते हैं पानी देना प्लांट को, तो आपको मैं ये प्लांट सजेस्ट नहीं करूँगी। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट प्लांट की, वो है एरिका पाम।
एरिका पाम दोस्तों बहुत ज़्यादा इजी ग्रो होने वाला प्लांट है, इसमें ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं होती और साथ में Indoor plant भी है, तो ये इंडोर में काफ़ी ज़्यादा अच्छा चलता भी है। इस प्लांट में पंद्रह दिन में एक बार आप इसमें वर्मी कंपोस्ट दे दीजिए, बहुत ज़्यादा अच्छा चलेगा और ग्रो भी काफ़ी जल्दी होएगा। पर वर्मी कंपोस्ट की बस एक छोटी सी चम्मच ही देनी है पंद्रह दिन में, ज़्यादा नहीं देना। अगर आप ज़्यादा मात्रा दे देते हो वर्मी कंपोस्ट की, उससे ख़राब भी हो जाते हैं Podhe और कई बार इसके पत्ते पीले पड़ जाते हैं। वो इसका रीज़न ये है, अगर आप इसे सन की रेस के डायरेक्ट सामने रख रहे हो तो इसके पत्ते पीले पड़ जाएंगे, इसलिए इसे हल्की सी छाँव में रखना है आपको। और कई बार जो ये स्टिक आपको दिख रही है, इसके आसपास ना फंगस लग जाते हैं, तो वो भी चेक करते रहिएगा टाइम टू टाइम कि कहीं फंगस ना लगे, क्योंकि वो भी पत्तों को पीले कर देते हैं। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट प्लांट की, वो है ड्रेसिना का प्लांट। ड्रेसिना की भी काफ़ी सारी वैरायटी आती है और ये वाइट कलर में भी आता है और इसके कलर भी काफ़ी सारे होते हैं, बट ये है रेड और ग्रीन कलर का, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ये प्लांट थोड़ा छोटा है, इसलिए मैंने इसे छोटे पॉट में हैंग किया हुआ है दीवार में। अगर आप दूर से देख रहे हो तो ये काफ़ी अच्छा लगता है। ड्रेसिना का प्लांट वैसे तो Indoor plant भी है, बट ये आउटडोर काफ़ी ज़्यादा अच्छा चलता है। अगर इसे सूरज की किरण मिले तो ये काफ़ी जल्दी ग्रो करेगा, पर सूरज की किरण इसे डायरेक्ट नहीं चाहिए होती। अगर आप इस प्लांट को डायरेक्ट सूरज के सामने रख रहे हो तो इसके पत्ते जल जाएंगे या फिर पत्ते सूख जाएंगे। ड्रेसिना प्लांट की देखभाल बहुत ज़्यादा कम है, इसलिए ये अच्छा ऑप्शन है घर में लगाने के लिए। ड्रेसिना के मैंने दो प्लांट लगाए हुए हैं और सेम ही कलर में लगाए हैं, क्योंकि ये कलर मुझे बहुत अच्छा लगा। दूसरा प्लांट मैंने बास्केट से हैंग किया हुआ है, आपको नज़र आ रहा होगा। और दोस्तों जो इसकी लिप्स होती है ना, वो भी थोड़ी सी जहरीली होती है, इसलिए इसकी लिप्स के लिए भी थोड़ा सा केयर करना, कोई बच्चे या पेट ना खा लें। आपको मैं थोड़ी दूर से दिखाती हूँ कितना अच्छा लगता है ये दूर से देखने में। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट प्लांट की, वो है मनी प्लांट। मनी प्लांट दोस्तों बहुत ज़्यादा सुंदर प्लांट और Indoor plant है और इसको लगाना भी बहुत ज़्यादा ईजिली है। और अगर आप इसे डिवाइड करना चाहते हो, एक ही मनी प्लांट से काफ़ी सारा बनाना चाहते हो, वो भी करना बहुत ज़्यादा आसान है। आप इसकी कटिंग से काफ़ी सारे मनी प्लांट के Podhe लगा सकते हो। और दोस्तों मनी प्लांट वैसे हर घर में होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा शुभ होता है। और आपको एक चीज़ बता देती हूँ, अगर आप मनी प्लांट लगाने की सोच रहे हो तो आप इसे बुधवार के दिन ही लगाइएगा, क्योंकि बुधवार के दिन कहा जाता है इसमें लक्ष्मी जी का वास होता है। और दोस्तों एक चीज़ और बताती हूँ, वास्तुशास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि मनी प्लांट को कभी घर के बाहर नहीं रखा जाता। अगर आपने इसे घर के बाहर रखा हुआ है तो इसे घर के अंदर रख लीजिए, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया है इसमें माता लक्ष्मी जी का वास होता है और माता लक्ष्मी को कभी घर के बाहर नहीं रखा जाता। इसे मनी प्लांट को हमेशा घर के अंदर ही रखना चाहिए, चाहे आप इसे balcony में रख सकते हो पर घर के बाहर नहीं रखना। मैंने इसके काफ़ी सारे प्लांट लगाए हुए हैं और इसे मैंने balcony में ग्रिल के ऊपर रखा हुआ है और ये गिर ना जाए इसलिए इसे अच्छी तरह से बांध भी दिया है। थोड़ी सी सेफ्टी करनी बहुत ज़रूरी होती है। और फ्रेंड्स अगर आप इसकी कटिंग लगाने की सोच रहे हो तो कटिंग को आप डायरेक्ट मिट्टी में मत लगाना, मिट्टी में लगाते ही कटिंग ख़राब हो जाएगी। पहले कुछ दिन इसे पानी की बोतल में रखना, जब रूट आ जाए तब उसके बाद ही इसे मिट्टी में लगाना। अब हम बात कर लेते हैं डेविल्स बैकबोन प्लांट की। ये बहुत ज़्यादा सुंदर प्लांट में से एक और स्पेशली Indoor plant है। इस प्लांट को ज़्यादा सूरज की किरणों की जरूरत नहीं होती, इसलिए अगर आप चार पाँच दिनों में एक बार इसे सूरज की किरणों के सामने रख रहे हो तो ये काफ़ी अच्छा चलता है। दोस्तों, ये प्लांट थोड़ा सा जहरीला होता है, इसकी जो लीव्स है वो थोड़ी सी जहरीली होती है। अगर आप इसके लीव्स खा रहे हो तो आपको वोमिटिंग या फिर सिर चकराने वाली प्रॉब्लम आ सकती है। बट डेकोरेशन के पर्पज़ में ये काफ़ी अच्छा लगता है, इसलिए लोग काफ़ी इसे लगाते हैं, जैसे मैंने भी इसे लगाया हुआ है। बट थोड़ी सी केयरिंग की ज़रूरत होती है। दोस्तों, जो इसकी डाली होती है ना, वो बहुत ज़्यादा जिग जैग टाइप में होती है, टेढ़ी मेढ़ी होती है, सीधी बिल्कुल भी नहीं होती है। और अगर आप इसकी कटिंग लगाने की सोच रहे हो तो डाली कहीं से भी तोड़ कर इसकी मिट्टी में लगा दीजिए, बहुत अच्छी तरह से ग्रो कर जाएगा। और इसी प्लांट की मैंने साइड में लगाई हुई है तुलसी। तुलसी का घर में होना बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है, बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। तुलसी में माता लक्ष्मी जी का वास होता है, इसलिए घर में तुलसी जरूर लगानी चाहिए। और कहते हैं कि जहाँ तुलसी होती है वहाँ कभी गलत चीज़ नहीं आती, इसलिए तुलसी का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है घर में। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट प्लांट की, वो है सिंगोनियम का प्लांट। सिंगोनियम का प्लांट एक बेहतरीन Indoor plant में से एक है, जिसे लोग ताज़ी हवा के साथ साथ अच्छी किस्मत के लिए भी घर में रखते हैं। कहते हैं कि ये प्लांट पॉजिटिव एनर्जी प्रोवाइड करता है और नेगेटिव एनर्जी को गेन करता है, इसलिए ये घरों में रखना बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। अगर आप इसकी कटिंग लगाना चाहते हो तो आप इसे मनी प्लांट की तरह ही लगा सकते हो, जैसे मनी प्लांट की कटिंग लगती है वैसे ही इस कटिंग को आप लगा सकते हो घर में। दोस्तों, सिंगोनियम के प्लांट को पानी बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए हमेशा इसकी मिट्टी में थोड़ी नमी होनी चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं स्नैक प्लांट की। स्नैक प्लांट दोस्तों सबसे खास प्लांट में से एक है। ये 24 आवर ऑक्सीजन देता है। ये हवा को शुद्ध करने के लिए बहुत ज़्यादा खास प्लांट में से एक है। और अगर हम बात करें इसकी देखभाल की, तो इसकी देखभाल बहुत ज़्यादा कम है, बिल्कुल ना के बराबर देखभाल है इसकी। अगर आप इसे इंडोर में रख रहे हो तो इसे 9 या 10 दिन में एक बार सूरज की किरणों के साथ थोड़ा सा पानी दे दीजिए, बहुत है इस प्लांट के लिए। इस प्लांट को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती और ज़्यादा पानी ये पसंद भी नहीं करता। अगर आप इसको पानी ज़्यादा दे रहे हो तो इसके रूट में फंगस लगना शुरू हो जाएगा और ये प्लांट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। और इस प्लांट को आप पानी में भी ग्रो कर सकते हो। स्नेक प्लांट दोस्तों Indoor plant के लिए सबसे बेस्ट प्लांट में से एक है। अगर आपने इंडोर में स्नेक प्लांट नहीं लगाया तो आप ज़रूर लगा लीजिए इसे। मैंने इस तरह से इस प्लांट को अपने घर के अंदर लगाया हुआ है। देख रहे हो दोस्तों कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। ये प्लांट डेकोरेशन के पर्पस में भी काफ़ी अच्छा है। इसे मैंने सेम पॉट में लगाया हुआ है तो इसलिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। और साथ में मैंने इसे मिरर के सामने लगाया है, इसलिए थ्री पॉट की जगह लग रहा है कि छः पॉट यहाँ मैंने लगाए हुए हैं। और दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि ये प्लांट बहुत ज़्यादा शुभ प्लांट में से एक है। अगर आपके घर में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, मतलब कोई परेशानी है, तो ये प्लांट ज़रूर लगाइएगा।
आपके यहाँ के घर की जो नेगेटिविटी है वो काफ़ी हद तक ये कम कर देगा। इस प्लांट को मैंने लिविंग रूम के साथ अपने रूम में भी लगाया हुआ है, क्योंकि ये प्लांट बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है, इसलिए आप इसे रूम में भी लगा सकते हो। बस एक बात का ही ध्यान देना इस प्लांट में कि ज़्यादा पानी नहीं देना, क्योंकि इस प्लांट को बिल्कुल भी ज़्यादा पानी नहीं पसंद, वरना फंगस लग जाएगा रूट में। आपको फ्रेंड्स मैं एक चीज़ और दिखाती हूँ। आप ये देख रहे हो दोस्तों, ये मैंने कल ही बनाया है। ये आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लग रहा है ना दोस्तों अच्छा। इसमें मैंने छोटे-छोटे काफ़ी सारे मनी प्लांट और काफ़ी सारे प्लांट लगाए हुए हैं। जो पानी वाले प्लांट होते हैं वो कई सारे मैंने प्लांट इसमें लगाए हुए हैं। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ज़रूर बताऊंगी यह कैसे बनाया जाता है और आप इसे कैसे इसमें छोटे-छोटे प्लांट इसमें लगा सकते हो और कौन-कौन से प्लांट लगा सकते हो, ये भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। चलिए फ्रेंड्स, अब आ जाते हैं हम Balcony में। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी छोटी सी Balcony कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ में ये भी बताइएगा कि आपको इनमें से कौन सा प्लांट सबसे ज़्यादा अच्छा लगा और आपके घर में कौन-कौन से आपने प्लांट लगाए हुए हैं ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे छोटे से चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और छोटी सी फैमिली का ज़रूर हिस्सा बन जाइएगा। सब्सक्राइब करना दोस्तों बिल्कुल ना भूलिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब है उसे ज़रूर दबा दीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में। बाय।